हेलो फ्रेंड्स, साइकोलॉजी की पाठशाला में आज फिर एक नया टॉपिक। अभी पिछले तीन वीडियो जिसमें कि हमने डिस्कस किया था psycho analytical model, behaviouristic model, cognitive model, और इन तीनों मॉडल में जो हमने चीज डिस्कस की है वो ये थी कि Abnormal Behaviour कैसे डेवलप होता है, क्योंकि तीनों मॉडल अपने अपने तरह की व्याख्या करते हैं कि Abnormal Behaviour कैसे डेवलप होता है या क्यों डेवलप होता है। और आज चौथा टॉपिक, चौथा मतलब कि इस चौथा मॉडल, और चौथा मॉडल आज है humanistic model of abnormal behaviour. मनोविज्ञान के बहुत सारे संप्रदाय हैं, संरचनावाद है, व्यवहारवाद है, मनोविश्लेषणवाद है, अस्तित्ववाद है, और एक बहुत ही फेमस एक संप्रदाय है जिसको कहते हैं humanistic, मानवतावादी संप्रदाय। हम इसे इंग्लिश में बात करें तो humanistic स्कूल ऑफ साइकोलॉजी। और यहां पर मैं किसी विद्यालय की बात नहीं कर रहा हूं, यहां पर मैं किसी विश्वविद्यालय की बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि मैं यहां पर एक संप्रदाय की बात कर रहा हूं जिसका नाम है मानवतावादी संप्रदाय। अब मानवतावादी संप्रदाय कैसे बात करता है Abnormal Behaviour के लिए, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात और पहली बात जो मैं कहूं, मानवतावादी संप्रदाय के जितने भी साइकोलॉजिस्ट हैं वो एक बात जरूर करते हैं, एक स्टेटमेंट उनका जरूर है, और उसको हम एक जनरल वे में समझते हैं। जनरल वे मतलब आप कभी किसी बच्चे को या किसी को भी आप कहते हैं यू कैन डू इट, तुम कर सकते हो, और कभी-कभी सिचुएशन ऐसी आती है कि अपने आप को कहते हैं yes I can do it. जब आपने यू कैन डू इट कहा या मैंने कहा कि आई कैन डू इट, तो इसका मतलब यह है कि यू हैव इनर पोटेंशियल, आप में वो आंतरिक शक्ति है, और वो आंतरिक शक्ति क्या कर रही है, वो आंतरिक शक्ति आपको पुश कर रही है, वो आपको आगे बढ़ा रही है। यहां पर अगर ह्यूमन बिहेवियर की बात की जाएगी तो यहां पर मानवतावादी जो लोग हैं या मानवतावादी जो मनोवैज्ञानिक हैं वो क्या करते हैं कि साहब ह्यूमन तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा मतलब कि वो तो वीकनेस उसमें नहीं है, उसमें स्ट्रेंथ है। स्ट्रेंथ किस चीज के लिए? आगे बढ़ने के लिए। और उन्होंने कहा है कि पर्सनल ग्रोथ के लिए व्यक्ति काम करता है। आज एक कदम आगे बढ़े, कल एक कदम आगे बढ़े, परसों एक कदम आगे बढ़े, और इस तरह से व्यक्ति क्या करता है, व्यक्ति आगे बढ़ता रहता है और अपनी पर्सनल ग्रोथ करता रहता है। इसलिए मैंने कहा कि आई कैन डू इट मतलब कि मैं पर्सनल ग्रोथ तब कर पाऊंगा जब मुझे पता है कि मेरी इनर पोटेंशियल क्या है। आप पर्सनल ग्रोथ तब कर पाओगे जब आपको खुद को पता हो कि आपकी इनर पोटेंशियल क्या है। कि आपके इनर पोटेंशियल का मतलब देखिए दोनों चीजें, एक, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आप क्या काम करोगे तो अच्छा करोगे, और दूसरा आपकी वीकनेस क्या है। क्योंकि आप कहें कि साहब मुझे स्ट्रेंथ तो पता है, वीकनेस नहीं पता है, काम कैसे चलेगा। हो सकता है कि आप वो काम करने लग जाओ जो आपकी वीकनेस वाला है, तब तो आप नीचे जाओगे, पर्सनल ग्रोथ की तो बात होगी नहीं। लेकिन यहां पर क्या है, आपकी स्ट्रेंथ पता हो कि जिससे मैं आगे बढ़ूं, और आपकी वीकनेस भी पता हो कि जहां पर मैं अपनी वीकनेस को इंप्रूव करता रहूं। और इंप्रूव किस लिए करना है, फिर बात वही है, पर्सनल ग्रोथ के लिए। मानवतावादी उपागम या ह्यूमनिस्टिक जो मॉडल है उसके जो फाउंडर हैं उसका नाम है कार्ल रोजर्स। बहुत ही फेमस एक साइकोलॉजिस्ट हैं और जिन्होंने, आपको ध्यान होगा, क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी और क्लाइंट सेंटर्ड थ्योरी दी है। आप अगर पर्सनालिटी की बात करेंगे तो क्लाइंट सेंटर्ड थ्योरी हो जाएगी और थेरेपी की बात करेंगे तो क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी हो जाएगी। तो Carl Rogers is the founder of humanistic school. लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल कार्ल रोजर्स अकेले थे, बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट हैं, लेकिन हाँ मुख्य कर्ता धर्ता शुरुआत में कौन थे, वो कार्ल रोजर्स थे। लेकिन बाद में कौन आए, बाद में ये स्कूल भी बड़ा है, इसमें भी बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट के अपने विचार हैं। तो इसमें अब्राहम मैस्लो भी आते हैं, इसमें फ्रिज पर्ल भी आते हैं, इसमें गार्डनर मर्फी भी आते हैं, इसमें गार्डन अल्पोर्ट भी आते हैं, इसमें विलियम जेम्स भी आते हैं। मतलब एक पूरा एक बंच है साइकोलॉजिस्ट का, और जितने भी साइकोलॉजिस्ट हैं वो सबके सब महान साइकोलॉजिस्ट हैं। लेकिन सब साइकोलॉजिस्ट एक बात करते हैं कि व्यक्ति आया है किस लिए, पर्सनल ग्रोथ के लिए, और वो हर दिन पर्सनल ग्रोथ करता रहता है, और इसी पर्सनल ग्रोथ में पूरा जो उसकी जो लाइफ है वो चली जाती है। अब मैंने अभी कहा था पर्सनल ग्रोथ, मतलब पर्सनल ग्रोथ की मैंने अभी बात की, फिर मैंने एक चीज और कही थी आपको कि मानवतावादी उपागम ह्यूमन बीइंग की एक पॉजिटिव पिक्चर लेके चलते हैं। पॉजिटिव, पॉजिटिव किस लिए कि साहब, पॉजिटिव इसलिए कि यहां पर मानव अच्छा है, यहां पर मानव कौन सा है जो ह्यूमन बिहेवियर है, ह्यूमन नेचर है, फ्रेंडली है, यहां पर वो कोऑपरेटिव है, यहां पर वो कंस्ट्रक्टिव है, वो खुश रहने वाला है, वो दोस्तियों, दोस्ती को बढ़ाने वाला है, वो संबंध को बढ़ाने वाला है। किस चीज के लिए? एक ही लक्ष्य है और वो लक्ष्य है पर्सनल ग्रोथ। यहां पर व्यक्ति जलता नहीं है, यहां पर व्यक्ति में संघर्ष नहीं है, यहां पर व्यक्ति में वीकनेस नहीं है कि साहब कोई वीकनेस की बात करी, कोई बीमारी की बात हो रही, नहीं। देखिए वो एक अलग स्तर था जो साइको एनालिटिकल थ्योरी का था, लेकिन यहां पर क्या है, human nature is friendly, human nature is cooperative, human nature is constructive. Human nature तो ऐसा है जो नई चीज को बनाने वाला है, नई चीजों को डेवलप करने वाला है। और डेवलप कैसे करने वाला है? अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखकर आगे बढ़ने वाला है।
देखिए, ऐसा नहीं है कि साहब अपनी सुरक्षा ना हो, अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखकर आगे बढ़ने वाला है, तब क्या होगा, तब वो एक नई नई चीजों को ईजाद करेगा। अब बात करते हैं कि ठीक है, ह्यूमन नेचर की बातें हो गई, पर्सनल ग्रोथ की बातें हो गई, लेकिन जितने भी मानवतावादी जो मनोवैज्ञानिक हैं वो एक बात करते हैं कि आपके अंदर एक फोर्स होती है। एक फोर्स क्या होती है कि हम आगे तो बढ़ना चाहते हैं, लेकिन क्या मैं आर्थिक रूप से आगे बढ़ना चाहता हूं, क्या मैं मानसिक रूप से आगे बढ़ना चाहता हूं, क्या मैं शारीरिक रूप से आगे बढ़ना चाहता हूं, सारे के सारे डायमेंशन में आगे बढ़ना चाहता हूं, लेकिन मेरा एक परम लक्ष्य है, मैं उस वहां तक जाने की कोशिश करता हूं। और परम लक्ष्य क्या है? मानव का परम लक्ष्य है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। और वो क्या करता है, जैसे विवेक है तो विवेक भी केवल यूट्यूब पर पढ़ाना नहीं है, केवल बच्चे पालना नहीं है, केवल ऑफिस का काम करना नहीं है, बल्कि अपनी ग्रोथ करना है। किस लिए? अपनी ग्रोथ करना है कि मुझे सेल्फ एक्चुअलाइज्ड पर्सन बनना है। और वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की जो टेंडेंसी है वो मेरे अंदर है, वो आपके अंदर भी है। क्यों? क्योंकि उस वही सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की जो टेंडेंसी है वो आपको क्या कर रही है, वो पर्सनल ग्रोथ के लिए आपको आगे बढ़ा रही है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की जो टेंडेंसी है वो क्या है, वो आपके लिए मोटिवेशन है। Self actualizing tendency is motivation for human being. हर एक के लिए सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जो आत्मसिद्धि की जो प्रवृत्ति है, मतलब कि अपने आप को जानने की जो क्षमता है, या अपने आप को जानने की जो प्रवृत्ति है, अपने आप को जानने की जो प्रेरणा है, अपने आप को जानने का जो ड्राइव है, वो क्या है, वो एक मोटिवेशन है। किसके लिए? ह्यूमन बीइंग के लिए। मतलब मेरे लिए भी है और आपके लिए भी है। क्यों? क्योंकि पर्सनल ग्रोथ का अंतिम लक्ष्य क्या है? पर्सनल ग्रोथ का अंतिम लक्ष्य है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। अभी मैंने नाम लिया था अब्राहम मैस्लो का। जो कार्ल रोजर्स है वो भी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की बात करते हैं, फुली फंक्शनिंग पर्सन की बात करते हैं, और अब्राहम मैस्लो भी करते हैं। अब्राहम मैस्लो ने तो अपना एक नीड का मॉडल दिया है, जिसको हम कहते हैं हिरार्की, नीड की हिरार्की दी है, पदानुक्रम दिया है कि सबसे पहले नीड कौन सी होती है, दूसरे कौन सी होती है, तीसरी कौन सी होती है। तो अगर हम उसी की बात करें तो सबसे नीचे स्तर पे और सबसे शक्तिशाली नीड कौन सी है? फिजिकल नीड, रोटी चाहिए, मतलब कि मेरी फिजिकल नीड्स पूरी हो, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यह है। फिर यहां पर विकास हो गया कि साहब मेरी फिजिकल नीड पूरी हो गई। अब विकास का अगला चरण आया, अगला चरण आया कि साहब मुझे सेफ्टी चाहिए, अब आप खुद देखें ना कि आप और मैं वीडियो देख रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, साहब भूख लगी है वीडियो बन जाएगा क्या? साहब मुझे मेरी कुछ फिजिकल नीड्स हैं, पहले उसका पूरा होना जरूरी है या वीडियो बनाना या वीडियो देखना जरूरी है? सबसे पहले क्या है, शारीरिक आवश्यकताएं, वो आवश्यकताएं पूरी हो उसके ऊपर चलते हैं। अब शारीरिक आवश्यकताएं पूरी हो गई, सुरक्षा की आवश्यकताएं, सुरक्षा की आवश्यकता पूरी हो गई कि साहब ऊपर चले, अब प्यार चाहिए, अब बिलोंगिंगनेस चाहिए, अब संबंध बनाना है। फिर उसके ऊपर चले तो अब क्या चाहिए, सम्मान की आवश्यकता है कि मुझे खुद भी आत्मसम्मान हो और दूसरों भी मुझे सम्मान दें। फिर उसके ऊपर क्या है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। मतलब देखिए कोई भी चीज क्या है, पहले व्यक्ति जो था वो पहले शारीरिक आवश्यकताओं से बढ़ा ऊपर की तरफ, वो गया सुरक्षा की आवश्यकता तक, फिर सुरक्षा से और ऊपर बढ़ा लव की आवश्यकता, फिर और ऊपर बढ़ा, फिर सम्मान की आवश्यकता, फिर और ऊपर बढ़ा, फिर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की आवश्यकता। क्या हो रहा है, पर्सनल ग्रोथ। मतलब कि रोटी कपड़ा मकान से ऊपर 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 आप जाते जाएं, तब क्या होगा, एक समय ऐसा आएगा कि आप इन सबसे ऊपर हो जाएंगे। लेकिन कब, जब ये आवश्यकताएं भी, मतलब नीचे वाली आवश्यकताएं भी पूरी तरह से, मतलब आप पूरी तरह से आप संतुष्ट ना हो आवश्यकताओं से, लेकिन ये आवश्यकताएं थोड़ी तो संतुष्ट होनी चाहिए। आपको भूख लगी कि साहब चार रोटी की भूख है, चार रोटी ना मिले एक रोटी तो मिले, एक रोटी मिले तब उसके बाद दूसरी जगह जा पाएंगे। साहब एक भी रोटी नहीं है, भूख लग रही है, क्या आप जा पाएंगे? तो यहां भी क्या है, अब्राहम जो मैस्लो है वो भी किसकी बात करते हैं, वो भी बात करते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की, कि आप ऊपर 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 बढ़ते जाएंगे। अब ये कार्ल रोजर्स ये केवल असामान्य व्यवहार की व्याख्या नहीं कर रहे हैं कि नहीं साहब असामान्य व्यवहार की व्याख्या कर दो, व्यक्तित्व की व्याख्या कर दो, असामान्य व्यवहार को ठीक कैसे करना है इसकी बात भी तो करनी पड़ेगी। तो इसको ठीक करने के लिए अब जो कार्ल रोजर्स है, जो कि फाउंडर है humanistic Model के, उन्होंने एक क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी दी है। केंद्र में व्यक्ति है, केंद्र में एनवायरनमेंट नहीं है। केंद्र में क्या है, केंद्र में व्यक्ति है कि साहब तू कुछ भी कर सकता है, अगर तूने अपने आप को ठीक कर लिया तो समाज ठीक हो जाएगा। बोले यहां पे क्या है, व्यक्ति खुद सुधरे, व्यक्ति अपनी आंतरिक शक्तियों को पहचाने और आंतरिक शक्तियों को पहचान लेगा, अपना विकास कर लेगा, तब समाज का विकास होगा। तो क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी दी असामान्य व्यवहार को ठीक करने के लिए या मानसिक विकृति या मेंटल इलनेस को ठीक करने के लिए। Needtheory of Maslow अभी मैंने आपको बताई थी कि पांच, पांच जो स्टेज जो मैंने बताई थी अभी कि लास्ट में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन आया, सबसे पहले कौन सा था, फिजिकल नीड। अब उसके बाद आते हैं कि अब चाहे वो कोई भी हो, अब्राहम मैस्लो हो चाहे वो कार्ल रोजर्स हो, वो एक बात करते हैं कि Abnormal Behaviour कब उत्पन्न होता है।
ठीक है साहब, हमने पर्सनल ग्रोथ की बात कर ली, हमने ह्यूमन नेचर फ्रेंडली है, कोऑपरेटिव है, कंस्ट्रक्टिव है, बहुत खुश रहने वाला है, हमारे अंदर एक ड्राइव है, एक मोटिवेशन है जिसका नाम सेल्फ एक्चुअलाइजिंग टेंडेंसी है। लेकिन Abnormal Behaviour कब डेवलप होता है? Abnormal behaviour occurs when a person feel obstacle in personal growth. कि विवेक में Abnormal Behaviour कब डेवलप हो रहा है? जब वो अपने व्यक्तिगत विकास में अवरोध देखता है। मैं विकास करना चाहता हूं, मैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन चाहता हूं, मैंने क्या कहा? Obstacles in personal growth and self actualization की आत्मसिद्धि तक पहुंचने के लिए, अपना विकास करने के लिए मुझे बीच-बीच में क्या आ रहा है? बीच-बीच में विरोध उत्पन्न हो रहा है, बीच-बीच में हर्डल्स आ रहे हैं। और वो जो हर्डल्स आते हैं पर्सनल ग्रोथ में या सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की जगह तक जाने में, जो हर्डल्स बीच-बीच में आते हैं वो असामान्य व्यवहार उत्पन्न करते हैं। आप खुद सोच लेना, एक बार थोड़ा इमेजिन करें कि आप किसी चीज को पाना चाहते हैं, आप अपने आप को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन बीच में अगर फैमिली के हर्डल्स आए, बीच में जॉब के हर्डल्स आए, जॉब करना और फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी ठीक नहीं है ऐसी बात नहीं है, मैं क्या कर रहा हूं, कभी-कभी वहां पर हर्डल्स आ जाते हैं, जॉब में हर्डल्स आ जाते हैं, आप ठीक काम कर रहे हैं, किसी ने बीच में उंगली कर दी। अब बार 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 आपकी पर्सनल ग्रोथ में हर्डल्स आएंगे तो क्या होगा, आपको गुस्सा आएगा, आप डिप्रेस्ड हो जाएंगे, कभी-कभी आपको डर भी लगेगा, कभी आप बहुत ज्यादा रेस्टलेसनेस फील करेंगे। ये क्या है? ये सारे के सारे Abnormal Behaviour या मानसिक विकृति के लक्षण हैं। अगर लाइफ अगर सहज चलती रहे, मतलब प्रतिकूल परिस्थितियां आई, प्रतिकूल परिस्थितियां आपकी आएंगी, अनफेवरेबल कंडीशन आएंगी, तब असामान्य व्यवहार उत्पन्न होगा। और कब अनफेवरेबल कंडीशन? तब जब आप पर्सनल ग्रोथ कर रहे हो और पर्सनल ग्रोथ को बीच में रोक रही हैं चीजें, तब वो जो प्रतिकूल परिस्थितियां हैं वो असामान्य व्यवहार उत्पन्न करती हैं। अब ऑब्स्टेकल कौन-कौन से हो सकते हैं? देखिए, मैंने अभी कहा अनफेवरेबल सोशल कंडीशन, कि आपकी कंडीशन अनफेवरेबल हो जाए, वो भी आपकी पर्सनल ग्रोथ में ऑब्स्टेकल हो सकते हैं। फॉल्टी लर्निंग, आप क्या करते हो, आप जब पर्सनल ग्रोथ की बात करते हो तो आप नई-नई चीजों को सीखते हो, लेकिन ये बात तो सही या ये बात तो जरूरी नहीं है कि आप हमेशा सही ही सीखें, गलत भी तो सीख सकते हैं। हमेशा ये जरूरी नहीं है कि आप अच्छे बोल ही सीखें, गालियां भी तो सीख सकते हैं। अब जब फॉल्टी मतलब गालियां सीखना मतलब फॉल्टी लर्निंग, तो आप ये एक एग्जाम्पल है, लेकिन ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो आप फॉल्टी लर्निंग होती है और फॉल्टी लर्निंग से आपकी पर्सनल ग्रोथ नहीं हो पाएगी, तो पर्सनल ग्रोथ नहीं हुई, फिर Abnormal Behaviour.
उसके बाद बात करते हैं एक्सेसिव स्ट्रेस, बहुत ज्यादा तनाव है और तनाव से कोई बचेगा ऐसी जर, ऐसा नहीं हो सकता। तनाव तो आएगा ही आएगा, आप बच कैसे सकते हैं? आप अपने अंदर कुछ ऐसी कुछ ऐसी तकनीक विकसित करें कि आप उस स्ट्रेस को, उस तनाव को ठीक कर लें, कम कर लें। लेकिन एक तनाव आया, दो आया, तीन आया, कब तक लड़ेंगे? फिर एक समय ऐसा आएगा, फिर एक समय ऐसा आता है कि आप आदमी एग्जॉस्ट हो जाता है कि साहब अब लड़ना नहीं होता है। मतलब कि तनाव पे तनाव पे तनाव पे तनाव, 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 स्ट्रेस, स्ट्रेस, स्ट्रेस आता जा रहा है। तो ज्यादा स्ट्रेस भी आपके पर्सनल ग्रोथ को प्रभावित करेगा। और फिर much use of defence mechanism, आपके चारों ओर स्ट्रेसफुल कंडीशन आती हैं, लेकिन आप क्या करते हो, मैंने जब साइको एनालिटिकल थ्योरी पढ़ाई थी तो मैंने एक बात कही थी कि जब स्ट्रेस होता है, एंग्जाइटी होती है, तो आप क्या कर रहे हो, उससे बचने के लिए कुछ उपाय ढूंढते हैं। लेकिन बचने के लिए जो उपाय ढूंढते हैं तो आप डिफेंस मैकेनिज्म करते हैं। ये डिफेंस मैकेनिज्म का कॉन्सेप्ट मानवतावादी संप्रदाय का नहीं है, ये मनोविश्लेषणवाद का है, सिगमंड फ्रायड ने दिया था। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, व्यवहार कर रहे हैं, पर्सनल ग्रोथ की बात कर रहे हैं। अब ज्यादा आप डिफेंस मैकेनिज्म यूज कर रहे हैं, कॉन्शियस या अनकॉन्शियस, आप चिंता से, स्ट्रेस से बचने के लिए कुछ इलॉजिकल कुछ समाधान ढूंढ रहे हैं। अब ज्यादा कोई गलत तरकीब ढूंढोगे, ज्यादा जब गलत तकनीक से अपने स्ट्रेस को सॉल्व करोगे, तब भी थोड़े समय तक तो ठीक है, लेकिन कुछ समय के बाद वो गलत तरीका भी आप में असामान्य व्यवहार विकसित करेगा। तो अभी हमने क्या बात की कि ऑब्स्टेकल्स और भी हो सकते हैं। ये तो ऐसे ऑब्स्टेकल्स हैं जो जनरली देखे जाते हैं कि अनफेवरेबल कंडीशन आपकी आ जाए, आपके सामने आ जाए, बहुत ज्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन आ जाए, आप गलत सीखना शुरू कर दें, आप बहुत ज्यादा डिफेंस मैकेनिज्म यूज करने लग जाएं, तब भी ऑब्स्टेकल्स आएंगे। ये सारे ऑब्स्टेकल्स हैं जो आपकी पर्सनल ग्रोथ के लिए और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के लिए होंगे, और तब आप में असामान्य व्यवहार उत्पन्न होगा। तो अब आप सीख गए होंगे या आप समझ गए होंगे कि मानवतावादी संप्रदाय क्या कहता है कि साहब आप सब कुछ कर सकते हो, लेकिन कर तो सकता हूं, लेकिन मैं करता भी हूं, और करने के बीच में मुझे बीच बीच में अवरोध आते हैं, बीच बीच में मुझे कोई ना कोई गिरा देता है, बीच बीच में कहीं ना कहीं ऑब्स्टेकल्स आते हैं। तो वो ऑब्स्टेकल्स क्या करते हैं, वो ऑब्स्टेकल्स मेरे अंदर असामान्य व्यवहार उत्पन्न करते हैं, और फिर असामान्य व्यवहार लंबे समय तक चलता रहेगा, तब वो मानसिक रोग में कन्वर्ट हो जाएगा। यही है humanistic model of abnormal behaviour. तो हमने चार मॉडल कंप्लीट कर लिए हैं, ध्यान रखिएगा, psychoanalytical model, behaviouristic model, cognitive model और चौथा मॉडल आज था humanistic model of abnormal behaviour. आप उन चार वीडियो को भी जाकर देख सकते हैं।
आज की क्लास, आज की बात केवल इतनी ही। अगली क्लास में, अगली बात में फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद और ढेर सारा प्यार। Thank you.